दिल्ली ना निजामुद दिन विस्तार मां गत महीने थायेला तबलीकी जमातना कारेक्रम बाद देश मां कोरोना केसों नी संख्या वधी शे आरोग्य मंत्रा लेना आकडाओ प्रमाने देश भर मां कूल पॉजितिव केसों मां थी त्रीस टका केस तबलीकी जमात साथे जोड़ायला छे जे सतत वधी रहा छे कटना बाद दिल्ली, गुजरात, उत्तरप्रदेश अने तामिलनाडू जिवा राजियो मां केसों नी संख्या मां अचानक उछाड़ाव आवयो एटलूज नहीं आ राजियो मां मुस्लिम बहुलक वाड़ा विस्तारों ने संपोल्न रिते लॉकडाउन पन कराया आ आकड़ाओ एक हाकिकत छे जोके आ बाद सोश्यल मीडिया मां फेक वीडियो थी कूप्रचार शरू थायो प्रमीक माहिती अने खोटा संदर बो साथ है के टलाक वीडियो मां एवो दावो करवा मावयो के मुस्लिम समुदाई कोरोना वाइरस संक्रमन मांटे जवाब दा मुस्लिमों उपर कोरोना वाइरस से फैलावानों आरोप अनी गोडी मारवानी धंकी आप तो वीडियो बिहार ना वैशाली नो छे जोके हवे आ वेक्तिने पोली से पकड़ी लिदी शे जोके देश मा आगरी जैम फलाई गये लिए आ विचार धाराय हिमाचल प्रदेश ना एक गाम मा दिलशाद मोहम्मद ने आत्मा हत्या करवा माटे मजबूर करी दी था तेम नो कोविड-19 टेस्ट नेगेटिव आव्यो हतो परन्तु गाम लोकोना मेहना ते उस सहन ना करी शक्या मुसलिम समुदाय ने निशान बनावानिया होड त्यारे शरूत है जारे कोरोना वाइरस ना टेस्ट माटे आवता हजारो लोकोना तार दिल्ली मा थैली तबली की जमातना आयोजन साथे जुड़ावा ला गया जमाती ओ जानी जो इने लोकोने संक्रमित करी रहा होड़ानी खोटी माहीती फैलावा मावी सोशल मीडिया आप्स जैसे वाट्साप के जरीए कई हेट वीडियोस फैलाए जा रहे हैं मेरे फोन में भी कई आये जिन में से एक जो इसे इलाके का बताया जा रहा है उसमें ये दिख रहा है कि मुसल्मान रेडि वालों को फल और सब्जी बेचने से रोका जा रहा है क्योंकि ये डर है कि उनसे यहां करोना वाइरस फैल सकता है विश्वस्वास्त संगठा ने कहूं छे के कोविड-19 ना दर्दियों ना जात के धर्मना आधारे नजवामा आवे ए महत्वनुश है परंदु भारत मा कितलिक समाचार चैनल उपरज आ आरो पो लागी रहा शै भाज़े पे तेना नेताओं ने भेदभाव सामें सचेत तो करया परंदु भड़काओ भाशान सामें कोई प्रकारनी कारेवाही न थी कराई आगंबिर परिस्थती छे वड़ा प्रदाने टेलिविजन ना माध्यम थी संदेश आपी ने मेडिया ने मंत्रियों पर लगाम लगावी जो ये आमने 20 करोड नागरिकों ने मुस्लिम होवाने कारने अलग ना करी शकाई कुरोना वाइरेस महमारी पची हडी मडी नेज भारत ने बैटू करू पडशे एक महिना पहला ज़ दिली मा कोमी रमखानों फाटीन कड़ा हाथा जे मां 50 सी वधारे लोगों ना मौत थाया पहला थीज विभाजिस सतीमा मुस्लिम समुदाय ने निशान बनावा थी बनने कोम वच्चेनों अंतरवधारी घेरू बनीशकेश है दिली रमखानों बाद तबलीकी जमाद पर उठेला सवालों ने लेने मुस्लिम समाज विरू द्रोशनी जहरे क्या समुदायमा भई निलागनी शे आविशे बीबीसी समवादाता दिपल शाहे मौला ना आजाद नेशनल उर्दू युनिएरसिटी ना पूर्वकुल पती जफर सरश वाला साथे वात करी है ने तिमनों मत जाने हो जो या वाचित ना किला कंशो तो सोशेल मीडिया में जिस तरह से हेट और फेक निउस भी अब तो बहुत चल रही है प्राबलिम यह है कि देखिए जहां तक यह जो वाट्सअप वाले और जो सेकेंड और थर्ड लेवल के जो लोग हैं जो आईटी सेल के जिनको कहते हैं वो अगर करते तो समझ में आने वाली बात थी क्योंकर उनका तो सबजेक्ट ही है और वो यही काम करते हैं लेकिन हमारा नैशनल मीडिया जिस तरह से आप देखें टेलिविजिन उठा कर देखें और वो जो उन्होंने पूरा पिक्चर सामने किया और यह आग लगाई पूरी मैं इसको कहूंगा कि आग लगाई है तो मेरा मुसल्मानों को यही कहना है और मैं बार बार कहता हूँ कि देखें आप लोग खामोशी इखतार कीजिए यू डॉन्ट रियाक्ट आप रियाक्ट भी मत कीजिए आप चुप हो जाईए इसमें जो मुसलिम कम्यूनिटी है उनमें क्या रियेक्शन क्या सेंटिमेंट देखने को मिल रहा है आपको मेरा जो एडवाईस है मुसल्मानों को कि नफरत को आप महबत से जवाब दो प्राफिट ने ये कि जो तुमसे तोड़े तुम उससे जोड़ो जो तमवारे साथ बुराई का मामला करे तुम उसके साथ भलाई का मामला करो तो मैं समझता हूँ कि अगर हम लोग नफरत का बजला अगर महबत से दे देंगे तो ये नफरत अपने आप खतम हो जाएगी